सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आप, आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आपको कॉल लॉग्स में प्रॉब्लम आती है। जैसा कि आप देख सकते हैं आपने कोई नंबर सेव करके रखा हुआ है, बट वो नंबर का जो है जिस नाम से आपने सेव करके रखा है वो नाम आपको नहीं दिखाता, सिर्फ नंबर आपको शो करता है। या फिर आपके पास कोई मिस कॉल आती है या फिर आप कॉल करते हैं, कॉल लॉग्स में नंबर ही शो नहीं होते हैं। अगर आपको नंबर शो नहीं हो रहे या नाम शो नहीं हो रहा, कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है, तो उसका सोल्यूशन आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर करना, ताकि अगर उनका ये प्रॉब्लम आ रही है तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो ये जो कॉल लॉग्स की प्रॉब्लम है, जो नंबर शो नहीं होते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको जो है यहाँ पर आना है, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर अकाउंट एंड सिंक का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे देन स्क्रॉल करिएगा। स्क्रॉल करने के बाद नीचे गूगल देखने को मिलेगा, गूगल पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका जो मेल आईडी होगी यहाँ पर वो निकल कर आ जाएगी, जो मेल आईडी होगी। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कॉन्टैक्ट्स। अब ये कॉन्टैक्ट्स जो है आपको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है, सिंक इसको ऑफ कर देना है, फिर इसको ऑनेबल करना है। जो आपके कॉन्टैक्ट्स वगैरह वो फिर से सिंक हो जाएंगे, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है, जो मेल आईडी थी, कई बार होता क्या है मेल आईडी के अंदर आपके नंबर सेव होते हैं, तो इस वजह से कई बार सिंक नहीं होने की वजह से आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो इसलिए इसको सिंक कर लें, अपने नंबर्स वगैरह आपको शो होने लगेंगे आपके मोबाइल के अंदर। तो ये काम सो आपको ज़रूर से कर लेना है। देन उसके बाद आपको प्रॉब्लम आती है, देन फिर से आपको सेटिंग में आना है, यहाँ पर ऐप्स आपको देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर आपको क्लिक करना है। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। देन उसके बाद यहाँ पर सर्च बार, सर्च बार में आपको फ़ोन लिखना है। जैसे आप फ़ोन लिखेंगे आपके सामने दो ऑप्शन निकल कर आएंगे, फ़ोन, फ़ोन सर्विस। इन दोनों का ही काम है। यहाँ पर पहले आपको फ़ोन पर क्लिक करना है। नॉर्मल फ़ोन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शंस निकल कर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले करना है क्लियर डेटा पर क्लिक। क्लियर डेटा पर क्लिक करने के बाद इसका क्लियर कैच करना है आपको, याद रखिए क्लियर कैच करना है ओनली, इसको जो है क्लियर डाटा नहीं करना है। देन उसके बाद ऊपर आपको ऐप परमिशंस देखने को मिल रही हैं, जितनी भी परमिशंस होंगी इन सभी परमिशंस को अलाउ कर देना है। जितनी भी परमिशंस हो सभी को अलाउ करिए, देन बैक आ जाइए। अब बैक आने के बाद अब नीचे देखने को मिल रहा है आपको फ़ोन सर्विस, इस फ़ोन सर्विस पर क्लिक करिए। अब ऊपर की तरफ आपको स्टोरेज देखने को मिल रहा है, स्टोरेज पर आइए। अब यहाँ पर नीचे क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। देन नीचे क्लियर कैच है, इसका भी आपको ओनली क्लियर कैच करना है, आपको इसका क्लियर डाटा नहीं करना है। जैसे ही आप क्लियर कैच कर देंगे तो आपको यहाँ से भी बैक आ जाना है।
बैक आने के बाद यहाँ पर आपको ऐप परमिशंस पर ओके करना है। देन उसके बाद आपको देखना है जितनी भी परमिशंस होगी सभी को अलाउ करना है। सभी परमिशंस अलाउ करने के बाद जो है यहाँ से आना है बैक। अब आपको जो है डायरेक्टली अपने मोबाइल का पावर बटन दबाना है और अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है या फिर पावर ऑन ऑफ कर लेना है। जैसे आपका मोबाइल ऑन होगा आप देखेंगे आपकी कॉल लॉग्स में आपको नंबर और नाम भी शो होने लग जाएंगे, तो आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.